Hi students, reading comprehension cloze test और Para-Jumbles का लेक्चर नंबर सेवन पढ़ना है हमें। इसकी वर्कशीट आप सबसे शेयर की जा चुकी है। मैं एडवाइस दूंगा आपको कि आप इसकी वर्कशीट को सॉल्व कर लें, आंसर्स को मैच कर लें और उसके बाद फिर इस वीडियो सेशन को देखें ताकि मैक्सिमम बेनिफिट को गेन कर सकें। चलिए, Reading Comprehension है उसे पढ़ते हैं। Patience is better than wisdom. Writer ये कहना चाह रहा है कि जो धैर्य है वो व्यक्ति की योग्यता से भी बड़ा हो सकता है। वैसे तो पेशेंस और विजडम को इस तरीके से कभी कंपेयर नहीं किया जाता है कि पेशेंस विजडम से बड़ा हो या विजडम पेशेंस से कम ज़रूरी हो, है ना। पेशेंस और विजडम को तराजू के एक ही पलड़े में रखा जाता है, लेकिन यहाँ कंपैरिजन है। कोई लॉजिक होगा, चलिए देखते हैं। अब patience is better than wisdom, writer ये कहना चाह रहा है कि व्यक्ति के पास धैर्य का होना अधिक जरूरी है, योग्यता से कहीं अधिक जरूरी है कि उसके पास धैर्य हो। आगे क्या वो कह रहा है, an ounce of patience is worth, an ounce of patience का मतलब है मुट्ठी भर धैर्य एक तरीके से। A pound of brains, brains मतलब वही विजडम का कहने का मतलब ये है कि आपके पास थोड़ा सा धैर्य है तो उसका मुकाबला बहुत सारी बुद्धि से किया जा सकता है। मतलब थोड़ा सा धैर्य जो है वो उस बुद्धि के बराबर है जो बहुत ज्यादा हो। आगे बढ़ते हैं। ऑल मैन प्रेज पेशेंस, हर कोई धैर्य की तारीफ करता है कि धैर्य का होना जरूरी है, बट फ्यू कैन प्रैक्टिस, लेकिन बहुत कम संख्या में ऐसे लोग हैं जिनके पास वास्तव में धैर्य होता है। किसी भी चीज़ को प्रैक्टिस करने का मतलब है उसे अपनाना, अमल में लाना। फ्यू, ध्यान से देखिएगा, डिटरमाइनर्स है फ्यू, और देखिए नेगेटिव है, अगर थोड़ा सा पॉजिटिव होता तो आ फ्यू लगा होता। राइटर ये कहना चाह रहा है कि हर कोई धैर्य की तारीफ करता है, हर कोई चाहता है कि धैर्य हो, लेकिन वास्तव में धैर्य होता सिर्फ चंद लोगों के भीतर है। अच्छा, आगे बढ़ते हैं। It is a medicine which is good for all diseases. यहाँ देखिए मेटाफर का यूज किया गया है, धैर्य को एक मेडिसिन बता दिया गया है। जब किसी को किसी दूसरे का नाम दे दिया जाए, जैसे मजाक मजाक में कभी घर वाले बोलते तुम गधे हो, तो ये मेटाफर है, तुमको गधा बोल दिया गया, समझ रहे हैं? हाँ, वो परी है तो मतलब उसे परी बोल दिया गया, मेटाफर है। तो पेशेंस एक तरीके की मेडिसिन है जो कि ठीक है किसी भी प्रकार की सभी बीमारियों के इलाज में काम आती है। But it is not every garden that grows this herb, लेकिन हर बगिया में ये जो हर्ब, हर्ब मतलब पेड़ पौधा या, या आप दवाई को बोल सकते, हर्ब का मतलब जानते हो कि हर्बल इसी से बनता है, घास फूस पेड़ पौधे। तो पेशेंस वो मेडिसिन है जो हर प्रकार की बीमारी का इलाज कर सकती, लेकिन हर बगिया में ये हर्ब नहीं होती, ये दवाई हर बगीचे में नहीं होती। मतलब कहने का यहाँ पर बगिया का मतलब यहाँ पर व्यक्तियों से है एक तरीके से, कि हर व्यक्ति के पास ये दवाई नहीं होती। अब देखिए, many people are born crying, बहुत से लोग पैदा होते हैं रोते रोते। लिव कंप्लेनिंग, पूरी जिंदगी सिर्फ शिकायत करते करते ही काटते हैं। एंड डाई डिसअपॉइंटेड, और निराशा में ही मर जाते हैं। अधिकांश लोग जो है रोते हुए पैदा होते हैं, ताउम्र जो है सिर्फ शिकायत ही करते रहते हैं और अंततः में निराश होकर मर भी जाते हैं। दे थिंक, उन्हें क्या लगता है, every other person's burden to be light, उन्हें लगता है कि दुनिया के हर व्यक्ति का बोझ हल्का है। And their own feathers to be too heavy, और उनके खुद के पंख बहुत ज़्यादा भारी हैं, मतलब उनके खुद के ऊपर बहुत ज़्यादा बोझ है। देखिए इस तरीके का जो कॉम्प्रिहेंशन है ये अक्सर एनडीए में, सीडीएस में या एफ कैट में देखने को मिलता है, जो यूपीएससी के एग्जाम्स कराए जाते हैं, जिसमें आप डायरेक्ट वे में बात नहीं करते हैं। ठीक है, अब देखिए यहाँ लिखा है they think every other person's burden to be very light, उन्हें हर दूसरे व्यक्ति का जो बोझ है वो हल्का लगता है, लेकिन अपने खुद के जो फेदर्स हैं, फेदर्स का मतलब यहाँ कंधों से है, सिर से है, लेकिन उन्हें अपने खुद के पंख, उनके अपने खुद के कंधे जो हैं बहुत ज़्यादा भारी लगते हैं। मतलब उन्हें लगता है कि दुनिया के पास तकलीफ कम है, मेरे पास तकलीफ ज़्यादा है, मेरे पास बोझ ज़्यादा है। It is their fancy rather than the fate, ये उनका भ्रम है। फैंसी का मतलब कल्पना या भ्रम, ना कि उनका भाग्य। दैट मेक्स, फेट मतलब भाग्य, that makes things go so hard with them, ये उनकी सिर्फ एक कल्पना है, भ्रम है, जिसकी वजह से चीजें बहुत कठिन हो जाती हैं, ना कि उनका भाग्य है जिसकी वजह से चीजें बहुत मुश्किल हो जाती हैं। सिर्फ वो सोचते बहुत हैं, सिर्फ उनकी कल्पना की वजह से, बहुत भ्रम में रहने की वजह से जिन जीवन उनके लिए बहुत भारी हो जाता है। अदरवाइज भाग्य नहीं उनके जीवन को बहुत भारी कर रहा है, बहुत कठिन कर रहा है। Many would be better off than what they think of, ये देखिए कहा जा रहा है कि वास्तव में सच ये है कि बहुत से लोग जो सोचते हैं उससे कहीं बेहतर स्थिति में होते हैं। मतलब व्यक्ति सोचता है कि वो उसे बहुत तकलीफ है, बहुत निराश है, वो बहुत सारा, बहुत सारी कमियाँ हैं, है ना, बहुत तकलीफ है उसको, बहुत ये सारी समस्याएँ वो सोचता है, लेकिन फैक्ट ये है कि वो वास्तव में बेहतर स्थिति में होता है। वो सोचता है कि वो बहुत ही खराब स्थिति में है, लेकिन वास्तव में वो काफी बेहतर स्थिति में होता है। बेटर ऑफ का मतलब है बेहतर स्थिति में होना। जी, क्वेश्चंस को देखिए। Which of the following is the most suitable explanation to the author's remark that, author ने ये जो बात बोली, an ounce of patience is worth a pound of brains.
मतलब थोड़ा सा जो धैर्य है वो बहुत सारी बुद्धि के बराबर है। पढ़िए, wisdom can not be attained by practising patience. ये बात तो कही नहीं गई कि व्यक्ति बिना धैर्य के योग्यता हासिल नहीं कर सकता। Patience comes first, wisdom second. धैर्य पहले आता है, उसके बाद योग्यता आती है। Wisdom is essential for every achievement in life, ये तो किसी सूरत में नहीं होगा, क्योंकि जो ये लाइन है an ounce of patience is worth a pound of brains, इसमें आपको पेशेंस की तारीफ करनी है, ठीक है। तो आप इसमें विजडम की तारीफ क्यों करे दे रहे हैं, समझ रहे हैं? ये देखिए, without patience wisdom can not be used properly. बिना धैर्य के योग्यता को ढंग से इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। सर ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। आप देखिए ना, थोड़े से पेशेंस का मुकाबला बहुत सारी बुद्धि से किया जा सकता है, ठीक है ना। तो पेशेंस अधिक जरूरी है और विजडम कम। ये देखिए ना सर, आपका जो पैराग्राफ है उसी में देखिए लिखा है, ये देखिए बेटर दैन विजडम, और इसी चीज को आगे और डिफाइन किया गया, ये देखिए ना। तो बेटर दैन विजडम का क्या मतलब हुआ कि पहले पेशेंस आना चाहिए, उसके बाद फिर विजडम आनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर टू को देखिए, which one is the most likely explanation among the following of author's metaphorical statement। वही जो मेटाफर यूज किया गया, कौन सा मेटाफर? आदमी को बगीचा बना दिया गया है ना, पेशेंस को हर्ब बना दिया गया। ये देखिए, it is not every garden that grows this herb, हर बगिया में ये फसल नहीं होती, मतलब हर व्यक्ति के पास धैर्य नहीं होता, ठीक है। Patience is a must for solving all problems in life, ये बात सही तो है कि जीवन की सभी समस्याओं का समाधान निकालने के लिए धैर्य बेहद जरूरी है। ये देखिए सर, लिखने का तरीका अ मस्ट, वैसे तो मस्ट एक मॉडल है, लेकिन यहाँ पर मस्ट एक नाउन के जैसे आया और देखिए आर्टिकल ए लगाया। पेशेंस नितांत आवश्यक है जिंदगी की सभी समस्याओं का समाधान निकालने के लिए। Patience is a rare herb that cures all diseases. Sir क्या वास्तव में पेशेंस एक हर्ब ही है, हाँ, जिससे बीमारियों का इलाज होता है, दवाई ही है? नहीं ना, वो तो मेटाफर यूज किया गया था वहां पर। तो ए भी नहीं होगा, बी भी नहीं होगा। अब सी को देखते हैं, patience is the virtue of highest order. Virtue मतलब गुण, पेशेंस सबसे अच्छा गुण है। जैसे honesty is the best policy बोलते हैं, वैसे पेशेंस जो है वो सर्वोत्तम गुण है। नंबर डी देखिए, ये भी नहीं होगा सर, डी ही होगा। अब पढ़िए ना, it is only a small number of people that are found observing patience in life. यही तो बात बोली गई कि हर बगिया में ये हर्ब नहीं होती, मतलब बहुत कम संख्या में ऐसे लोग हैं जो वास्तव में धैर्य को अपने जीवन में लेकर आते हैं, जिनके जीवन में वास्तव में धैर्य है। नंबर थ्री देखिए, the writers remark क्या? They think every person's burden to be light and their own feathers to be too heavy. का क्या मतलब है? ये जो राइटर ने ये बात बोली इसका क्या मतलब है? यही मतलब है कि व्यक्ति जो है को यही लगता है कि उसका दुख बहुत ज़्यादा है और दूसरे का जो दुख है वो कम है। ऑप्शन नंबर ए देखते हैं, they are always worried and dejected. Dejected का मतलब है निराश, है ना, होपलेस जिसको आप कह सकते हैं, होपलेस। तो व्यक्ति हमेशा चिंतित रहता है और होपलेस फील करता है। They consider their own problems not to be too difficult. ये तो नहीं होगा क्योंकि सेंटेंस के मुताबिक तो ये बात है ना, ये देखिए सेंटेंस में तो लिखा है कि उनके खुद के पंख बहुत भारी हैं, तो बी में तो ये कहा जा रहा है कि उन्हें लगता है कि उनकी समस्या बहुत ज़्यादा कठिन नहीं है। नहीं, उन्हें लगता है कि उनकी समस्याएँ बहुत ज़्यादा कठिन है to solve as compare with the problems of other people. ये नहीं होगा सर, ये ऑपोजिट है। सी को पढ़िए, they feel that they alone face serious serious problems while others have a nice time. Sir ये होगा, ये सी ऑप्शन इसका आंसर होना चाहिए, क्योंकि इसमें ये बात कही जा रही है कि उन्हें लगता है कि वो अकेले बहुत ज़्यादा गंभीर समस्याओं से घिरे हुए हैं, उनकी समस्याएँ बहुत गंभीर हैं, जबकि बाकी लोगों का समय अच्छा जा रहा है। बी पर डी पढ़िए, ये देखिए गलती से ए बी ए बी हो गया, ए बी सी और डी होना चाहिए। They remain very much worried about their own problems, वो अपनी समस्याओं को लेकर बहुत चिंतित रहते हैं। डी भी कुछ हद तक हो सकता है, लेकिन चूँकि जो ऊपर का सेंटेंस है उसमें सिर्फ व्यक्ति खुद की बात भी नहीं हो रही है, दूसरे लोगों की भी बात हो रही है ना, अपना बर्डन और दूसरे का बर्डन दोनों की बात हो रही, तो सी में दोनों की बात की गई है, अपनी समस्याएँ और दूसरों की भी बात की गई, इसलिए सी को ही चूज करना चाहिए। नंबर फोर देखिए, As per the paragraph, patience is better than cure, intelligence, wisdom, prevention. आपने तो ये लाइन पढ़ी, patience is better than wisdom. Paragraph के मुताबिक ये सेंटेंस है, patience is better than wisdom. Number five देखिए, as per the paragraph, all men praise patience but, क्या फ्यू था, आ फ्यू था, मेनी था, मच था? सर फ्यू था, याद होगा आप सभी को। All men praise patience but few can practice it. तो ये था आज के सेशन का पैराग्राफ। चलिए आगे बढ़ते हैं। खूब पढ़ा करें, जितना ज़्यादा आप में रीडिंग स्किल्स होंगी, जितना ज़्यादा आप पढ़ेंगे, आप एक वीडियो सेशन को, एक फाइल को दो दो बार भी देख सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा रीडिंग स्किल्स कर लाने के लिए, अच्छी रीडिंग स्किल्स के लिए ज़रूरी है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा रीडिंग हैबिट्स डेवलप करें। रीडिंग हैबिट्स डेवलप होंगी तो रीडिंग स्किल्स अपने आप डेवलप हो जाएँगी। जी, रीअरेंजमेंट ऑफ सेंटेंसेस को देखते हैं, ठीक है, एस वन और एस सिक्स। मैं आपको एक बात बताऊँ कि ये सेशन नंबर सेवन है, अभी सेशन नंबर ट्वेंटी तक, टू जीरो ट्वेंटी तक रीअरेंजमेंट ऑफ सेंटेंसेस का लेवल थोड़ा सा एवरेज ही रहेगा। 2020 के बाद के जो सेशंस होंगे उसमें हम इसको थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग, एक लेवल अप लेकर के जाएंगे, थोड़ा सा इसे टफ बना देंगे, ठीक है ना। शुरुआत में ही बहुत टफ नहीं कराया जा सकता। जी, एस वन को देखिए, पहला सेंटेंस जो अरेंज्ड फॉर्म में है, द डॉलर हैज बीन। अब आप दिमाग लगाइए सर, सब्जेक्ट है, वर्ब है, आगे वर्ब का कॉम्प्लीमेंट चाहिए या एडजेक्टिव चाहिए। क्यू से स्टार्ट करिए ना, डॉलर रहा है कैसा, रुपया और पैसा, रुपया डॉलर ये सब कमजोर होते रहते ना, करेंसी वीक होती रहती है, तो डॉलर की प्रॉपर्टी ये वीक हो सकती है। क्यू से स्टार्ट करिए, देखिए क्यू पी है और क्यू आर है, आगे पढ़ लेते हैं। The dollar has been weak for months, R have been fretting. दिमाग लगाइए सर, कैसे हो सकता है भाई, द डॉलर, ये देखिए फिर से हैव बीन वर्ब आ गई ना, तो फिर से सब्जेक्ट तो है नहीं, सब्जेक्ट तो ये जो हैज बीन वर्ब है इसका सब्जेक्ट द डॉलर है। अब जो दोबारा वर्ब आ जाएगी हैव बीन, उसका तो आपने सब्जेक्ट लिखा नहीं, तो फिर क्यू के बाद आर नहीं होगा। यही आंसर है। कैसे पढ़िए, the dollar has been weak for months, फिर P and markets have been fretting. ये देखिए मार्केट्स प्लूरल है, have been fretting over a lot of potential economic worries. और मार्केट में बहुत उथल पुथल मची हुई है, तमाम पोटेंशियल इकोनॉमिक वरीज है, मतलब तमाम वाजिब चिंताएं हैं अर्थव्यवस्था को लेकर के। डॉलर कमजोर हो गया है कुछ लंबे समय से। ये देखिए ना, जब आपने यहाँ हैज बीन देखा, हैज बीन दिख रहा है ना आपको, तो यहाँ देखिए टाइम भी तो लिखा है फॉर मंथ्स। नियम के मुताबिक सिंस और फॉर के साथ जब टाइम आए तो वर्ब के रूप में हैज बीन, हैव बीन या फिर हैड बीन होना चाहिए ना, वही लिखा हुआ है। तो डॉलर पिछले कुछ महीनों से कमजोर है और मार्केट्स में दुनिया भर की समस्याएं चल रही हैं। जी, रीअरेंजमेंट नंबर टू देखिए, सो समझ में आया होगा आप सभी को पिछला वाला है ना, ये वाला आंसर है सी वाला। जी, रीअरेंजमेंट ऑफ सेंटेंसेस नंबर टू को देखिए, एस वन यहाँ भी दिया गया है, एस सिक्स भी दिया गया है। पढ़िए, the Indian hockey players, the Indian hockey players subject हो गए, सब्जेक्ट के बाद आपको वर्ब जोड़नी। ये देखिए, ये देखिए यहाँ भी वर्ब है हैव गॉन, लेकिन यहाँ पर कंजंक्शन एंड भी तो आ गया, तो पहले इसको कैसे यूज कर सकते हैं, पी से स्टार्ट करिए। चार ऑप्शंस में एक ही ऑप्शन पी वाला है सर। देखिए हर एक रीअरेंजमेंट टफ नहीं होता, ये वो रीअरेंजमेंट है जो आपसे विद इन टेन सेकेंड्स जरूर हो जाना चाहिए। मैं दोहराता हूँ सर, विद इन टेन सेकेंड्स हो जाना चाहिए, पेपर की मैं बात कर रहा हूँ। तो जब तक विद इन टेन सेकेंड्स ना हो रहा हो तब तक आप इतनी मेहनत करिए कि जरूर आप ग्रो कर सके। याद रखिए सर, थ्री टू फोर आवर्स से भला नहीं होना है आपका।
बहुत लंबा समय लग जाएगा। आपको एट टू टेन आवर्स पढ़ने हैं। जब आप इतना रोज पढ़े कि आपके पास पढ़ने को कंटेंट ना बचे। अभी क्या होता है कि आप पढ़ रहे हैं और फिर भी बहुत सारा कुछ पढ़ने को रह जा रहा है। आप इतना पढ़िए रोज कि आप सोचना, सोचने पे मजबूर हो जाए कि यार अब मैं क्या पढ़ाऊं, अब तो कुछ पढ़ने को बचा ही नहीं। जब ये चीज़ रोजाना आपके साथ होगी ना, तो समझ लीजिए कि आपकी तैयारी सही तरीके से चल रही है। मिनिमम एट आवर्स का पढ़ना ज़रूरी है, नाइन टू टेन आवर्स कर सकते, बहुत ज़रूरी। और ये जो एट आवर्स हैं ये आपकी जो कोचिंग की स्टडीज़ होती है उससे अलग होना चाहिए, ठीक है ना। ये घर की स्टडी, सेल्फ स्टडी का पार्ट है, इतना याद रखिए। तो जो इंडियन हॉकी प्लेयर्स है उन्होंने रिफ्यूज कर दिया, मना कर दिया है किस काम को करने से, to attend the training camp, training camp को अटेंड करने से मना कर दिया है। एंड हैव गॉन, और चले गए हैं कहाँ, ऑन एन इनडेफिनिट स्ट्राइक, और एक अनिश्चितकालीन हड़ताल पर चले गए हैं। इंडियन हॉकी प्लेयर्स ने हैव रिफ्यूज्ड, मना कर दिया है टू अटेंड, ट्रेनिंग कैंप को अटेंड करने से, और इनडेफिनिट स्ट्राइक पर चले गए हैं। जी आगे बढ़ते हैं और क्लोज टेस्ट को पढ़ते हैं। पढ़िए, बहुत ढंग से पढ़िएगा क्योंकि क्लोज टेस्ट बहुत अच्छा ही मैं रखता हूँ हर सेशन में। पढ़िए, the election commission on Monday, फिर a meeting with senior officials, officials मतलब अधिकारियों से, of the union home ministry, केंद्र की जो गृह मंत्रालय है, जो होम मिनिस्ट्री है, उसके अधिकारियों के साथ, उसके सीनियर ऑफिशियल्स के साथ इलेक्शन कमीशन ने सोमवार को एक मीटिंग की। जब मीटिंग की गई या तो कंडक्ट लगाएँ, कॉल्ड लगाएँ, ऑर्गेनाइज लगाएँ या हेल्ड लगाएँ, ये आंसर होगा सर। याद रखिएगा सर, ऑर्गेनाइज्ड किया जाता है किसी भी मीटिंग को या किसी प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज किया जा सकता है, लेकिन उसमें फिर आप ये ना बताएँ कि किसके साथ मीटिंग की गई। जब ये भी बताया जाए कि किसके साथ मीटिंग की गई तो होल्ड के ही साथ विद लगाया जाता है, इसलिए देखिए विद लगाया गया है। ठीक, अगर आप कॉल्ड लगाते हैं तो जहाँ पर विद है वहाँ पर ये, जहाँ पर आप विद देख रहे हैं यहाँ पर ऑफ लगना चाहिए। कैसे? The election commission on Monday called a meeting of senior officials की मीटिंग को बुलाया, सीनियर कॉल मतलब बुलाया, सीनियर ऑफिशियल्स की मीटिंग को बुलाया। तो अगर यहाँ विद की जगह ऑफ होता तो हम कॉल्ड का इस्तेमाल करते, लेकिन विद लगाना इसीलिए हेल्ड का ही इस्तेमाल करेंगे। और ऑर्गेनाइज अक्सर किसी प्रोग्राम को, इवेंट को ऑर्गेनाइज किया जाता है, मीटिंग को होल्ड ही किया जाता है। ठीक है, जैसे कंडक्ट किया गया, एग्जाम्स कंडक्ट करा लिए गए, ट्रायल कंडक्ट करा लिया गया, तो ऐसे बोला जाता है।
सर्वे कंडक्ट करा लिया गया। जब किसी के साथ मीटिंग की गई तो उसे होल्ड किया गया। होम मिनिस्ट्री के ऑफिशियल्स के साथ, सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स यानी सीआरपीएफ के ऑफिशियल्स के साथ and the railway board chairman, ठीक है, रेलवे बोर्ड चेयरमैन के साथ इलेक्शन कमीशन ने मीटिंग की टू फाइनलाइज, ताकि एक अंतिम रूप दिया जा सके, फाइनलाइज किया जा सके। किसको, किसको फाइनलाइज किया जाए? सिक्योरिटी फोर्सेस के, पढ़िए सर, अरेंजमेंट को, डिप्लॉयमेंट को, एनफोर्समेंट को और एनहांसमेंट को। आपको तुरंत समझ में आ जाना चाहिए कि डिप्लॉयमेंट होगा। ये देखिए ना सर, ये देखिए सिक्योरिटी फोर्सेस लिखा है, याद रखिए जो आर्म्ड फोर्सेस होती हैं, चाहे वो सिविल फोर्सेस हो जैसे पुलिस हो, पैरामिलिट्री फोर्सेस हो या आर्म्ड फोर्सेस हो, इनके जो जवान होते हैं इनकी हमेशा तैनाती की जाती है। तैनाती एक जगह से दूसरी जगह, ये उनका डिप्लॉयमेंट कहा जाता है, उन्हें डिप्लॉय किया जाता है ताकि फाइनलाइज किया जाए सिक्योरिटी फोर्सेस के डिप्लॉयमेंट को, उनकी तैना-, तैनाती को लेकर के एक फाइनल, एक तरीके से फाइनल ड्राफ्ट रेडी किया जा सके। देखिए अरेंजमेंट का मतलब तो चीज़ों को अरेंज करने से है, एनफोर्समेंट का इस्तेमाल किसी रूल के लिए होता है, लॉ के लिए। जब किसी कानून को लागू किया जाता है तो ये उसका एनफोर्समेंट कहा जाता है। एनहांसमेंट मतलब इंक्रीज करने से होता है। एनहांस किसको करते हैं सर? स्किल्स को एनहांस किया जाता है, परफॉर्मेंस को, परफॉर्मेंस देखिए स्पेलिंग गलत हो रही है, है ना, परफॉर्मेंस को एनहांस किया जाता है। एनहांस एक पॉजिटिव वर्ड है, लेवल को अप करना, उसके लिए एनहांसमेंट यूज किया जाता है। एनफोर्समेंट रूल के लिए, लॉ के लिए। अरेंजमेंट होगा नहीं सर, अरेंजमेंट जैसे कोई प्रोग्राम हो तो उसमें ये चीज़ लानी है, वो चीज़ लानी, वो अरेंजमेंट कहा जाता है। फोर्सेस, ऑफिसर्स, सोल्जर्स की तैनाती ही की जाती है, उनका डिप्लॉयमेंट होता है। कहाँ तैनाती करनी है, कब तैनाती करनी है? Coming assembly elections in 5 states, 5 राज्यों में जो, अ, विधानसभा चुनाव होने हैं उसके दौरान सिक्योरिटी फोर्सेस आती है ना सर, सीआरपीएफ के लोग आते हैं, पैरामिलिट्री फोर्सेस में अक्सर या तो पुलिस रहती है या फिर सीआरपीएफ के सोल्जर्स रहते हैं। तो सिक्योरिटी फोर्सेस के डिप्लॉयमेंट की बात को फाइनलाइज करना था, जो 5 राज्यों में आने वाले दिनों में चुनाव होने हैं उसके दौरान उन्हें कहाँ तैनात किया जाएगा, कैसे तैनात किया जाएगा। सर ड्यूरिंग लगाइए सर, ड्यूरिंग द कमिंग, क्योंकि इलेक्शंस का एक टाइम होगा ना सर, 15 दिन महीने भर चलेगा, इस दौरान उनकी तैनाती की जाएगी। ऑन क्यों लगाएंगे, टिल क्यों लगाएंगे, एट, एट तो किसी प्लेस की बात करता है, ठीक है, at Hazratganj, at central secretariat building, place के लिए अवधि में ना, ये देखिए पंद्रह दिन का अगर शेड्यूल है तो पंद्रह दिनों तक उनको रखना है, तो उस दौरान उन्हें डिप्लॉय किया जाएगा, इसलिए ड्यूरिंग बोलिएगा। फिर देखिए कुछ इन्वर्टेड कॉमास के भीतर लिखा है, जरूर किसी ने कुछ कहा है, पढ़िए। As election, as election schedules are to be announced soon, चूंकि चुनाव का जो शेड्यूल है वो बहुत जल्द ही अनाउंस हो जाएगा कि कितने फेजेस में इलेक्शंस होंगे, कितने चरणों में, कहाँ कहाँ कब वोट डाले जाएंगे, इसका अनाउंसमेंट जल्द ही होना है। The final leg of preparations का मतलब है जो तैयारियां हैं उसका अंतिम स्वरूप है ना, मतलब सारी तैयारियां हो गई हैं, बस जो थोड़ी सी तैयारी रह गई है उसको फाइनल लेग ऑफ प्रिपरेशन कहा जाएगा। वो तैयारी चल रही होगी, समझ रहे, तैयारी भाई सब हो गई है और तो जो बची है तैयारी वो की जा रही होगी। जब कुछ भी किया जा रहा है तो उसको अंडरवे बोलिए सर। जैसे रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया जा रहा है, जिन राज्यों में बाढ़ आ गई है तो वहां पर एनडीआरएफ और आर्मी का रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है, तो the rescue operation is underway. कुछ भी जो चल रहा है वो अंडरवे है। अंडर कंस्ट्रक्शन का सिर्फ एक इस्तेमाल होता है, निर्माणाधीन, जब किसी चीज को बनाया जा रहा हो, तैयारी की जा रही है, रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है, है ना, तो अंडरवे है वो। अंडरलाइंग का मतलब होता है किसी चीज के, अ, के अंडरलाइंग एक तरीके से नीचे पड़े रहना, अंडरलाइन करना। और अंडररेटेड का मतलब है वैल्यू को कम आंकना। तो जो अंतिम चरण की तैयारी है वो चल रही है, जारी है, तो अंडरवे है। टू एंश्योर, क्यों तैयारी चल रही है? ताकि जो पोल्स हैं यानी कि चुनाव हैं उनको स्मूथली करा लिया जाए, उनका स्मूथ पासेज नहीं होगा, फ्लो नहीं होगा, ट्रायल नहीं होगा सर, इलेक्शंस को कंडक्ट किया जाएगा सर। ट्रायल तो एक टेस्ट हो जाएगा, फ्लो क्या होता है सर? पोल्स का कोई फ्लो है, कोई पानी है क्या जो उसका बहाव होगा? पासेज का मतलब तो गुजर जाने से है ना, कोई चीज ठहरेगी नहीं, गुजर जाएगी। किसी कार्य को करना या करवाना उसे कंडक्ट करना कहा जाता है। इलेक्शंस को होल्ड किया जाता है, उन्हें कंडक्ट किया जाता है। तो अंतिम चरण की तैयारी चल रही है ताकि जो चुनाव होने हैं उनको स्मूथली कंडक्ट कराया जा सके, है ना, उनका स्मूथ कंडक्ट हो सके, उन्हें आसानी से कंडक्ट, अच्छे से कंडक्ट कराया जा सके। तो पहले मैं आपको मीटिंग करी गई तो होल्ड की सेकेंड फॉर्म हेल्ड लगाया आपने, फिर सुरक्षा बलों की तैनाती हुई तो डिप्लॉयमेंट चुनाव के दौरान, इसलिए ड्यूरिंग। तैयारी चल रही है तो अंडरवे, और चुनाव कराए जाएंगे इसलिए उनको कंडक्ट किया जाएगा। तो ये था आज का सेशन, होपफुली अच्छा ही लगा होगा।
ज़्यादा ढंग से सुना करें मेरी हर एक बात को, ज़्यादा से ज़्यादा सीखने की कोशिश करें, बहुत पढ़ें। मैं फिर से बता दूं, एट टू टेन आवर्स पढ़ना बहुत ज़रूरी है। सारे सब्जेक्ट्स को वैल्यू देनी ज़रूरी है। Two to three hours maths का पढ़ना ज़रूरी है, two to three hours English का पढ़ना ज़रूरी है, और डेढ़ से दो घंटे रीजनिंग और डेढ़ से दो घंटे जीएस। रीजनिंग आप वन आवर भी अगर पढ़ाएंगे तब पढ़ेंगे तब भी चल जाएगा। जीएस को आपको थोड़ा ज़्यादा टाइम देना होता है क्योंकि उसका फील्ड ज़्यादा होता है। तो तकरीबन ढाई से तीन घंटे इंग्लिश, ढाई से तीन घंटे मैथ्स और डेढ़ से दो घंटे जीएस और एक घंटे तक रीजनिंग आपको रोज पढ़नी चाहिए। ठीक है, चलिए, thank you so much, bye bye, take care.